दोस्तों, जब भी कोई भी घटना कहीं घटित होती है, कोई भी क्राइम कहीं पर होता है, तो जब पुलिस किसी को Arrest करती है, चाहे तो उसने वो क्राइम किया हो या उसका झूठे में नाम आ गया हो या झूठी FIR के तहत उसे Arrest किया गया हो, उसके बाद में 24 घंटे के अंदर अंदर जब मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश करते हैं उस व्यक्ति को, उस एक्यूज को, वहाँ मजिस्ट्रेट साहब तय करते हैं कि अब उसको जुडिशियल कस्टडी भेजा जाए या फिर पीसी दिया जाए, पुलिस कस्टडी दी जाए। उसी के अंदर आता है Remand वर्ड। Remand का मतलब क्या है दोस्तों? हमारे हिंदुस्तान में जो कॉमन लोग सोचते हैं कि Remand का मतलब होता है बहुत ज्यादा मारना पीटना, police station में टॉर्चर करना, ऐसी कई सारी चीजें लोगों की धारणा है, सोचते हैं लोग ऐसा, बट ऐसा है नहीं। Remand का मतलब क्या होता है, Remand कब लिया जाता है, कितने टाइम का मिलता है, वही सब कुछ बताऊंगा अपनी इस वीडियो में। दोस्तों बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है fight for true. मेरा नाम है Virender Verma. दोस्तों, आप में से जो भी कोई नए हैं, पहली बार आए हैं हमारे इस चैनल पर, पहली बार देख रहे हैं हमारी इस वीडियो को, तो मैं आपको बता दूं, हम आपको आपके लीगल अधिकारों के बारे में बताते हैं, कानूनी अधिकारों के बारे में बताते हैं और प्रैक्टिकली क्या कुछ होता है थाने पुलिस में, कोर्ट कचहरी में, जेल में, प्रैक्टिकली किस तरह से चीज़ें टैकल की जाती हैं, किस तरह से वो चलती हैं प्रैक्टिकली, उसके बारे में आपको बताने की कोशिश करते हैं। दोस्तों मैं आपको बताऊं तो Remand, Remand वर्ड आते ही कोई भी इंसान जिसको कानून के बारे में नहीं पता, जिसका कभी पुलिस से वास्ता नहीं पड़ा या फिर वो नहीं जानता है पुलिस की प्रोसीडिंग को या कानून की प्रोसीडिंग को, वो डर जाता है कि Remand का मतलब मारना पीटना होता है। पहले आप इस चीज को समझिए कि Remand का मतलब क्या है। दोस्तों Remand का मतलब होता है पूछताछ। पूछताछ ही मतलब है Remand का, मारना पीटना कतई इसका मतलब नहीं होता है। और अगर आपको मारा पीटा जाता है कहीं पर भी पुलिस कस्टडी में, आपको थाने में पुलिस अगर मारती है तो वो पूरी तरह से इलीगल है, मतलब पुलिस आपको मारपीट नहीं कर सकती है। थोड़ा समझेंगे हम इस चीज को। क्या होता है कि मान लीजिए कोई क्राइम हुआ, पुलिस ने आपको Arrest किया, तो सबसे पहली गलती जो आप लोग कर देते हो कि पुलिस आपको Arrest करती है, कस्टडी में अपनी लेती है और वहां पर भी आपको 2 3 4 दिन तक बिठाकर रख लेती है, उसके बाद लेकर जाती है मजिस्ट्रेट साहब के सामने। अब वो होता क्या है, वो पुलिस की इलीगल डिटेंशन का एक पार्ट है। मतलब कि कोई भी पुलिस, कोई भी police station 24 घंटे से ज्यादा आपको police station में नहीं बिठा सकते। 24 घंटे के अंदर अंदर वो लेकर जाएंगे कंसर्न मजिस्ट्रेट साहब के सामने। मजिस्ट्रेट साहब तय करते हैं पुलिस के अकॉर्डिंगली, पुलिस एक एप्लीकेशन लगाती है कि मुझे इसका Remand चाहिए। हमेशा पुलिस ज्यादा Remand मांगती है, मिलता थोड़ा कम है या फिर सेम टाइम भी मिल जाता है। मान लीजिए पुलिस ने मांगा 10 दिन का Remand, पुलिस चाहती है 10 दिन का Remand दिया जाए। जब वो देखते हैं मजिस्ट्रेट साहब उस पूरे केस को, तो वो कहते हैं नहीं, एक हफ्ते का Remand मिलेगा आपको, एक हफ्ते के Remand पर लेकर जाइए। या कई बार ऐसा होता है कि 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन का भी Remand मिलता है, वो डिपेंड करता है पूरा केस के ऊपर। अभी Remand मिलता कैसे है, Remand पुलिस लेती कैसे है, मतलब ये होता है, मान लीजिए कहीं पर कोई क्राइम हुआ, या आप इसका ये मान लीजिए किसी ने कोई डॉक्यूमेंट को फॉर्जरी की, डॉक्यूमेंट्स की फॉर्जरी किसने कर दी, एक बंदा अरेस्ट हो गया, उसने तीन का नाम और ले दिया, तो तीन का नाम और ले दिया। अब उनको जाना है, उनको पकड़ के लाना है, यहाँ रेड करनी है, उसके घर पे जाना है, उसके ऑफिस पे जाना है। ये जो पूरा टाइम लगेगा, इसमें पुलिस को चाहिए इन्वेस्टिगेशन के लिए टाइम। ये जो टाइम दिया जा रहा है, पुलिस से पूछताछ का टाइम दे रहे हैं उस व्यक्ति से, उसको लेकर जाएंगे वहां पर जगह पर, इसी पूरे पीरियड को बोला जाता है Remand का टाइम। अगर पुलिस आपके साथ मारपीट करती है, आपको मारती है, आपके साथ अमानवीय व्यवहार करती है, कई बार हमने देखा है कि पुलिस आपके साथ ऐसा व्यवहार करती है कि वहां टाइम से खाना तक नहीं मिलता, बहुत गलत बदबूदार जगह पे आपको सुला दिया जाता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। दोस्तों, अगर आपके साथ कोई भी अमानवीय व्यवहार हो रहा है पुलिस की कस्टडी में, तो आप समझ लीजिए यहां पर एक जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का, DK Basu versus state of West Bengal का। मतलब कि यहां पुलिस आपके साथ Arrest तो कर सकती है, बट ऐसा नहीं कि अमानवीय व्यवहार आपके साथ करे अगर ऐसा है। क्योंकि दोस्तों अपनी जो लाइफ एंड लिबर्टी, ये जो आपको दिया है आर्टिकल 21 में जो आपका फंडामेंटल राइट मिलता है, उसको कोई आपसे छीन नहीं सकता। जैसे रात भर ना सोने देना, पुलिस कई बार ऐसा करती है कि सोने नहीं देती है, बाबर उठा देते हैं, आपने मूवी में देखा होगा अक्सर ऐसे। अगर ऐसा है तो ये भी गलत है, सोने का अधिकार भी आर्टिकल 21 के तहत ही आता है। दूसरी बात, पुलिस आपके साथ बहुत ज्यादा मारपीट अगर करती है तो दोस्तों मैं एक बात यही कहूंगा कि जो पुलिस चाहती है आपसे वो चीजें सारी आप बोल दें, क्योंकि जो भी चीजें आप वहां पे बोल रहे हैं, डरा धमका कर या फिर किसी भी तरह के प्रलोभन को देकर जो भी स्टेटमेंट आपसे ली गई है वो कोर्ट में एडमिसिबल नहीं होती है। तो आप ये मत सोचना जो भी लिखत में आप दे रहे हो, साइन कर रहे हो या बोल रहे हो वो मेरे अगेंस्ट होगी, मैं जेल से छूटूंगा ही नहीं। वकील साहब जो आपकी Bail लगाएंगे बिल्कुल आप छूट जाओगे, डरने की बिल्कुल आपको जरूरत नहीं है। पुलिस अगर अमान्य व्यवहार आपसे करे तो बिल्कुल आप उस समय तो उसका विरोध बिल्कुल मत कीजिए, वक्त आएगा आपका भी। अब होता क्या है कि मान लीजिए दो दिन तीन दिन के बाद में पुलिस आपको लेकर गई सीधा मजिस्ट्रेट साहब के सामने, तो जिन लोगों को कभी जेल हुई है या कभी कोई जेल गए हैं या मजिस्ट्रेट साहब के सामने गए हैं और पुलिस ने बहुत मारा पीटा है या गलत तरीके से उनके साथ ट्रीटमेंट किया है, तो अक्सर रास्ते में ही पुलिस बोल देती है कि कोर्ट में जाकर कोई भी फालतू बातें मत बोलना, अगर कुछ भी आप बोलोगे तो जज साहब आपके साथ ऐसा कर देंगे या हम आपके साथ ऐसा कर देंगे, वो आपको डरा देते हैं। दोस्तों अगर आप अपने साथ हुई जितनी भी अत्याचार हुआ है वो अगर कोर्ट में जाकर बोल दोगे तो वो पुलिस वाला सस्पेंड तक हो सकता है, क्योंकि पुलिस वाला आपको मार नहीं सकता, पूछताछ बिल्कुल करेगा। बट मैं आपको बता दूं, पुलिस कस्टडी में जितनी भी तरह की मारपीट होती है वो सारी की सारी अनऑफिशियली होती है। पुलिस अगर प्यार से किसी से कुछ पूछेगी तो आप कुछ बोलोगे नहीं। पुलिस इसीलिए हमेशा शक्ति का इस्तेमाल करती है और साथ में र्यूड बिहेवियर का इस्तेमाल करती है ताकि आप कुछ बोल सको, इसलिए डराते धमकाते हैं police station में। तो आप समझे होंगे कि Remand का मतलब क्या है। Remand का मतलब दोस्तों मारना पीटना बिल्कुल नहीं होता है। हर वो व्यक्ति जो कॉमन फैमिली से बिलोंग करता है या फिर कभी थाने पुलिस से उसका वास्ता नहीं पड़ा, वो डर जाते हैं और थाने में जब कोई Remand लिया जाता है तो बहुत कुछ वहां पर उथल पुथल हो जाती है, बहुत चीज़ अप एंड डाउन हो जाती है, लेन देन भी हो जाता है, बहुत तरह की बातें होती हैं इस Remand के पीरियड के बीच में। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं जो मैंने Remand के बारे में आपको बताया है आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई भी किसी भी तरह का डाउट है, किसी भी तरह के क्वेश्चंस हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना ताकि हम उस पर रिप्लाई कर सकें और उन सभी डाउट्स को क्लियर करने की हम लोग कोशिश कर सकें। दोस्तों अच्छा लगा आज का वीडियो, हमारे चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो लीगल अवेयरनेस की वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारे वीडियो के साथ बने रहने के लिए।